दोस्तों, हम ब्रह्मांड ये शब्द अनेक बार इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये ब्रह्मांड कितना बड़ा है इसकी हमें कल्पना नहीं है। आपसे यदि आकाश के तारों को गिनने के लिए कहा तो आप क्या कर पाएंगे? नहीं, तारों को गिनना हमारे लिए मुमकिन नहीं है। जो तारे हम देखते हैं वे अपनी आकाशगंगा में हैं। आकाशगंगा ये बड़ी सर्पीली आकाशगंगा है और ये मंदाकिनी इस नाम से भी पहचानी जाती है। मिल्की वे लगभग सौ दशलक्ष तारों से बनी हुई है। हमारी आकाशगंगा में अनेक तारे सूरज से छोटे हैं और कई तारे सूरज से हजारों गुना बड़े हैं। हम रात को आसमान में जो तारे देखते हैं वे सारे हमारी आकाशगंगा में हैं। अंग्रेजी भाषा में हमारी आकाशगंगा को मिल्की वे कहा जाता है, क्योंकि ये आकाश में दूध की सफ़ेद धारा के समान दिखती है। इस आकाशगंगा में हमारा सूरज और सभी ग्रहों का समावेश होता है। इस प्रकार आकाशगंगा ये अनेक तारे और उनकी ग्रहीय पद्धति का समूह है। आसान शब्दों में आकाशगंगा ये तारे, नेबुला अर्थात निहारिकाओं, गैस के बादल, धूल के बादल, मृत तारे और नवतारे आदि सब का समूह है। मिल्की वे वही आकाशगंगा है जिसमें सौर मंडल स्थित है, अर्थात हमारी आकाशगंगा स्थानीय गैलेक्सी समूह का एक भाग है। ब्रह्मांड में ऐसी अनेक आकाशगंगाएं हैं। हमारी पृथ्वी सौर मंडल का एक भाग है जिसमें पृथ्वी, अन्य ग्रह, चांद आदि सबका समावेश होता है। इस ब्रह्मांड में असंख्य आकाशगंगाएं, लाखों करोड़ों तारे हैं। तारे और आकाशगंगा इनके बीच की जगह बड़े प्रमाण में रिक्त रहती है। हमारा सौर मंडल मिल्की वे इस आकाशगंगा के स्थानीय गैलेक्सी समूह का एक भाग है। हमारी मिल्की वे ये आकाशगंगा है और ब्रह्मांड में ऐसी अनेक आकाशगंगाएं हैं। आकारमान के अनुसार विविध प्रकार की आकाशगंगाओं को पहचाना जा सकता है। आकाशगंगा सर्पिलाकार, दीर्घवृत्ताकार, अनियमित ऐसे अनेक प्रकार की होती हैं। हमारी आकाशगंगा यह अवरुद्ध चक्राकार आकाशगंगा है। सोचिए तो इन आकाशगंगाओं के बारे में हमें किस प्रकार पता चला होगा?
अनेक वर्षों से वैज्ञानिकों ने इनका अध्ययन किया है। एडविन हबल इस वैज्ञानिक ने यह साबित किया कि हमारी आकाशगंगा के पार अनेक आकाशगंगाएं हैं। अवकाश की जानकारी दूरबीन की सहायता से अवकाश के निरीक्षण के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। दूरबीन हमारे अवकाश के दृष्टिपथ को बढ़ाती है और सामान्य रूप से आँखों को न दिखने वाले दूरस्थ खगोलीय पिंडों को दूरबीन के कारण हम आसानी से देख सकते हैं। ऐसे उपकरण प्रकाश परावर्तित करते हैं, जिसके कारण प्रतिमा बड़ी हो जाती है और हमें दिखाई देती है। लेकिन इस प्रक्रिया की भी भिन्न भिन्न पद्धतियां हैं। 1990 में नासा अर्थात अमेरिकी अवकाश संस्था द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा में हबल टेलीस्कोप अर्थात दूरबीन को प्रक्षेपित किया गया। इस दूरबीन को एडविन हबल का नाम दिया गया था। जिन वैज्ञानिक हबल का नाम इस दूरबीन को दिया गया था, उन्होंने 1920 साल में माउंट विल्सन ऑब्जर्वेटरी को पैसाडेना, कैलिफोर्निया में उस समय की सबसे बड़ी दूरबीन बनाई थी। उस दूरबीन का उद्देश्य भी हमारी आकाशगंगा से परे जो आकाशगंगाएं हैं उनकी खोज करना था। गैलीलियो द्वारा निर्मित टेलीस्कोप से आरंभ हुई इस यात्रा में हबल टेलीस्कोप का प्रक्षेपण और पृथ्वी की परिक्रमा में उसका परिनियोजन खगोल के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण और प्रगति दर्शाने वाला पड़ाव माना जाता है। पिछले 30 वर्षों से ये दूरबीन अंतरिक्ष में कार्यरत है और ब्रह्मांड के विविध दृश्यों को हमें दिखाने का काम कर रही है। क्या आप जानते हैं 1990 से एक मिशन शुरू हुआ। इस मिशन में हबल दूरबीन ने एक दशमलव तीन निरीक्षण पूर्ण किए हैं। हबल दूरबीन तारे, ग्रह, आकाश गंगा तक यात्रा नहीं करती, लेकिन वह पृथ्वी के इर्द गिर्द एक घंटे में सत्रह हजार मील गति से घूमते हुए प्रतिमा लेती है। प्रक्षेपण के समय हबल इस दूरबीन का वजन चौबीस हजार पाउंड था, लेकिन यदि आज वह पृथ्वी पर वापस आ गई तो उसका वजन दो बड़े अफ्रीकन हाथी इतना, अर्थात सत्ताईस हजार पाउंड होगा। चलिए अब हम सौर मंडल की जानकारी लेते हैं। हमें मालूम है कि आकाशगंगा में अनेक सौर मंडल हैं। सौर मंडल में ग्रह, तारे, चांद, ऊर्जा, वायु, उल्का, धूमकेतु, इन सभी का समावेश होता है। प्रथम हम तारों के बारे में विचार करेंगे। रात के स्वच्छ आकाश में अनेक तारे चमकते दिखाई पड़ते हैं। ये तारे हमारी आकाश गंगा का ही हिस्सा हैं। कुछ तारे उजले होते हैं, कुछ तारे फीके होते हैं। उनके रंग भी अलग-अलग होते हैं, क्योंकि तारे नीला, सफ़ेद, पीला, लाल ऐसे अनेक रंगों का उत्सर्जन करते हैं। उनके तापमान के अनुसार उनका रंग बदलता है।
तारों के पृष्ठभाग का तापमान सामान्यतः पैंतीस हजार सेल्सियस से पचास हजार सेल्सियस इतना होता है। तारे बड़े नेबुला अर्थात निहारिकाओं, धूलिकण और गैसों से बनते हैं। Dhruva, Vyadha, Alpha Centauri system, Rohini, Ardra, Jyeshtha ये हमारे सौरमंडल के कुछ तारे हैं। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल ये अंतर्ग्रह अर्थात आंतरिक ग्रह हैं और गुरु, शनि, यूरेनस, नेपच्यून ये बहिर्गत अर्थात बाहरी ग्रह हैं। गुरु और मंगल के बीच लघु ग्रहों का एक पट्टा दिखाई देता है। तारों का आकार अलग-अलग रहता है और उनका तापमान भी अलग-अलग होता है। आकार और तापमान के आधार पर तारों का वर्गीकरण किया जाता है। चलिए भिन्न-भिन्न प्रकार के तारों के बारे में जानते हैं। व्याध और अल्फा सेंचुरी सूर्य की तुलना में आकार में छोटे बड़े हो सकते हैं, लेकिन उनके तापमान में बहुत फर्क रहता है। इन्हें सूर्य सदृश तारे कहा जाता है। लाल राक्षसी तारों का तापमान 3000 डिग्री सेल्सियस से 4000 डिग्री सेल्सियस तक होता है, लेकिन इनकी चमक सूर्य से 100 प्रतिशत अधिक होती है। इनका व्यास सूर्य से 10 से 100 प्रतिशत अधिक होता है। इन तारों का रंग लाल होता है। अन्य प्रकार के तारे हैं महाराक्षसी तारे। ये तारे लाल राक्षसी तारों से बड़े और तेजस्वी होते हैं। इनका तापमान 3000 अंश सेल्सियस से 4000 अंश सेल्सियस के बीच होता है, लेकिन इनका व्यास सूर्य से 100 गुना अधिक होता है। जुड़वा तारे ये संख्या में दो तारे होते हैं। ये तारे एक दूसरे के चारों ओर घूमते रहते हैं। कभी-कभी तीन अथवा चार तारे भी आपस में भ्रमण करते दिखाई देते हैं। व्याध तारा और मित्र तारा ये जुड़वा तारे हैं। आसमान में आधे से ज्यादा तारे जुड़वा तारे हैं। आकार और तेजस्विता के आधार पर तारों का वर्गीकरण किया जाता है। कुछ तारे परिवर्तनशील तारे होते हैं। उनका निरंतर आकुंचन और प्रसरण होता रहता है। जब किसी तारे का प्रसरण होता है, वह कम ऊर्जा उत्सर्जित करता है, तब तारे की चमक भी कम होती है। तारे का आकुंचन होते ही उसके पृष्ठभाग का तापमान बढ़ता है और तारा अधिक ऊर्जा उत्सर्जित करता है। इस कारण वह अधिक तेजस्वी दिखाई देता है। इसका उदाहरण है।
ध्रुव तारा। हम तारों का रंग के आधार पर भी वर्गीकरण करते हैं। सूरज का रंग पीला होता है और वह सौर मंडल के बिल्कुल बीच में होता है। उसके पृष्ठभाग का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस इतना होता है। इसका आकार इतना बड़ा है कि पृथ्वी के आकार के तेरह लक्ष तारे बड़ी आसानी से इसमें समा सकते हैं। हम जानते हैं कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, गुरु, शनि, यूरेनियस, नेपच्यून आदि ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। इसका कारण सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल है, जिससे सौरमंडल के जितने खगोलीय पिंड हैं वे सारे सूर्य के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। सूर्य का व्यास लगभग तेरह लाख बारह हजार किलोमीटर है और सूर्य खुद के अक्ष पर घूमते हुए हमारी आकाशगंगा के केंद्र के चारों ओर घूमता है और अपने साथ संपूर्ण सौरमंडल को लेकर घूमता है। सारांश, ब्रह्मांड लाखों आकाशगंगाओं से भरा हुआ है। मिल्की वे यह हमारी आकाशगंगा है और उसमें सौ अरब तारे और हमारे सौरमंडल का समावेश है। यह एक बड़ी सर्पीली आकाशगंगा है। तारे, कुछ तारे तेजस्वी, कुछ फीके और कुछ रंगीन हैं। इनका तापमान पैंतीस हजार से पचास हजार तक है। बड़े नेबुला धूलि कण और वायु से तैयार होते हैं। उदाहरण के लिए पोलरिस, सीरियस, अल्फा सेंचुरी।